गधों को मुंह मत लगाइए। जी हाँ, सही सुना आपने दोस्तों, ये बहुत बड़ी और बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। हम में से ज्यादातर लोग ये काम करते हैं, गधों को मुंह मत लगाइए। एक छोटी सी स्टोरी सुनाने जा रहा हूं, उससे पहले अपने बारे में बता दूं, मेरा नाम Dr. Lalit Arora है और मैं पिछले 24 साल से network marketing इंडस्ट्री में भारत में काम कर रहा हूं। करीब 30 लाख लोगों को ट्रेन करने के बाद, 2000 से ज़्यादा सक्सेसफुल सेमिनार करने के बाद ये छोटी सी कहानी आपके लिए लेकर आया हूं। ये कहानी बहुत बड़ी सीख देने वाली है, क्योंकि आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं, मैं जानता हूं, मैं जानता हूं। दोस्तों हुआ क्या, एक बार एक जंगल में एक गधा था। वो गधा अपना जो घास वास खा रहा था। इतने में वहां पर एक चीता आ गया, टाइगर। टाइगर आया और टाइगर ने बोला, और भाई गधे क्या हाल है तेरा? गधे ने बोला, बहुत बढ़िया भाई साहब। तो उसने बोला, और क्या कर रहा है आजकल? गधे ने बोला, यार मैं तो हैरान हो गया हूं, मैं तो एकदम आश्चर्यचकित हो गया हूं। उसने बोला क्या? कहता देखो सारी घास नीली हो चुकी है, the grass is blue. Tiger बोला, हैं ये तू क्या बोल रहा है यार, घास तो हरी है। उसने बोला नहीं तू पागल है, तेरी आंखें खराब हो गई हैं, तुझे कुछ पता ही नहीं है। अभी कुछ दिन पहले सारी जंगल की घास नीली हो गई है, ब्लू हो गई है। चीता माना नहीं, वो कह रहा नहीं यार गधे तू क्या बोल रहा है। और वो दोनों बहुत देर तक बहस करते रहे, एक दूसरे को समझाते रहे। उसने बोला नहीं तू ये कर ये कर। उसने कहा चलो हम किसी और से राय लेते हैं, हम दोनों के विचार मैच नहीं खा रहे। उसने कहा हम किसी और से राय क्या ले, राजा के पास चलते हैं। जंगल का राजा कौन? शेर। चलो शेर के पास चलते हैं। और वो दोनों शेर के पास चले गए और शेर के पास जब गए <clears throat> तो उन्होंने शेर से पूछा, गधे ने बोला कि महाराज मैं कई दिन से देख रहा हूं कि घास जो है जंगल की वो ब्लू कलर की हो चुकी है, नीली हो चुकी है, और ये जो टाइगर है, ये जो चीता है, ये मेरी बात मान नहीं रहा है। लेपर्ड, लेपर्ड होता है ना, अच्छा मैं चीता को लेपर्ड, यस, ये जो लेपर्ड है ये मेरी बात मान नहीं रहा, ये टाइगर मेरी बात मान नहीं रहा। अब आप ही न्याय करो महाराज जी, हम तो आपके पास आए हैं। तो वो बोला हाँ मैं जंगल का राजा हूं और मैं ही न्याय करूंगा। उसने गधे को बोला पहले आप अपनी बात सुनाइए। गधे ने बोला बहुत सिंपल, कई दिन से जंगल की घास नीली हो गई है, that's it, मैं यही कहना चाहता हूं, इससे ज्यादा मैं कुछ नहीं प्रूव करना चाहता। उन्होंने चीते को बोला हाँ भाई चीते तू बता कि आ, तू क्या कहना चाहता है। उसने बोला नहीं महाराज, जंगल की घास हरी है, मैं अभी देखकर आया हूं, आप भी चलिए और देखिए। उस शेर ने, जो कि बहुत समझदार था, क्योंकि वो राजा था भाई, ऐसे थोड़ा ना राजा होता है, उसने बड़ी अच्छी बात बोली कि मुझे जाने की जरूरत बिल्कुल नहीं है, मुझे देखने की जरूरत बिल्कुल नहीं है, मैं यहां पर अपनी गुफा में बैठ के ही आपका डिसीजन कर सकता हूं, और डिसीजन ये है कि ये गधा सही कह रहा है, ये गधा सही कह रहा है। और ये कहते ही गधे ने तालियां बजानी शुरू कर दी और वो चीता जो है, वो जो टाइगर था, वो बेचारा रुआंसा हो गया और गधा खुश खुश नाचता हुआ चला गया कि आज मेरी जीत हुई, आज मेरी जीत हुई। और वो जो टाइगर था, वो जो चीता था, वो वहां पर खड़ा था। शेर, उसने जंगल के राजा शेर से पूछा कि महाराज एक बात तो बताओ, आप ये क्या कर रहे हो? आप एक गधे की बातों में आ गए, आपने उसको ये बोल दिया कि घास नीली है और आपने मुझे सजा दे दी। उस शेर ने उसको सजा दे दी थी कि अगले एक महीने तक जंगल में कोई भी तेरे से बात नहीं करेगा। उसको बहुत बड़ी सजा दे दी गई और ये सजा सुनकर ही तो वो गधा खुश हुआ था। तो उसने बोला महाराज मेरी क्या गलती थी, मैं तो सही कह रहा था, आप चलकर देख लो। उसने बोला अबे बेवकूफ, तेरी गलती ये नहीं थी कि घास नीली है या हरी है, तेरी गलती ये है तूने गधे को मुंह क्यों लगाया, पहले मुझे ये बता। तू टाइगर है टाइगर, तूने गधे को मुंह क्यों लगाया? वो तो गधा है, उसके पास करने के लिए कोई काम नहीं है, उसको तो टाइम पास करने के लिए कोई ना कोई जानवर चाहिए। हर रोज वो लोगों को बेवकूफ बनाता है, उसको बातें करने का शौक है, उसको टाइम पास करने के लिए कोई ना कोई जानवर चाहिए। तू इतना बड़ा महामूर्ख, तू चीता है, तुझे अपनी वैल्यू नहीं पता और तूने एक गधे के साथ अपना टाइम खराब किया, इसलिए तेरे को सजा मिली। झांकना जरा अपने अंदर, अपने डेली शेड्यूल में देखना कितनी बार आप गधों के साथ अपना टाइम बर्बाद करते हैं। जी हां, ये वो गधे नहीं है जिनकी पूंछ लटक रही है, ये वो गधे नहीं हैं, ये इंसान के रूप में गधे हैं जो हर रोज हमको मिलते हैं और हमारा टाइम खराब करते हैं। ऐसे ऐसे टॉपिक्स पर बहस करना शुरू कर देते हैं, ऐसे ऐसे टॉपिक्स पर जिनका कोई रेलेवेंस नहीं है, जिनका कोई मतलब नहीं है, जिनसे हमारे को कोई फायदा नहीं होने वाला। बस एक ही नुकसान होगा कि आप गधे के साथ जब डिस्कशन में पड़ेंगे तो आप भी गधे बन जाएंगे, क्योंकि उस गधे की मकसद है, उस गधे की कोशिश है कि चीते को भी गधा बना दूं अपने साथ। और हम बनते हैं, हम बनते हैं। फ्रेंड्स, यहां पर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज शेर ने बताई उसको। उसने बोला तो मैं क्या करता? उसने बड़ी अच्छी बात बताई जिसको मैं इंग्लिश में बताना चाहता हूं, वो है intelligence shut up when ignorance screams. ध्यान से सुनना मेरी बात, intelligence shut up when ignorance screams. जब फालतू के लोग किसी बिना मुद्दे की टॉपिक पर शोर मचाते हैं तो समझदार लोग चुप रहते हैं, वो बोलते हैं इनको करने दो, इनको करने दो, अपना टाइम खराब नहीं करते हैं। network marketing इंडस्ट्री में कहीं आप भी तो ये नहीं कर रहे, आपको दिन में दस गधे मिलते ही होंगे, कुछ शेर भी मिलते होंगे, कुछ घोड़े भी मिलते होंगे, कुछ गधे भी मिलते होंगे। आप गधों के साथ अपना समय बर्बाद मत कीजिए। कई बार हम छोटे-छोटे टॉपिक पर इतनी लंबी बहस में पड़ जाते हैं कि हमें यह नहीं समझ आता कि उस बहस को जीतकर भी फायदा क्या मिलेगा, उस बहस को प्रूव करके भी फायदा क्या मिलेगा। अपने समय की कीमत पहचानिए। आपकी जिंदगी का एक एक मिनट कीमती है और ये समय अच्छे लोगों के साथ लगाइए, गधों के साथ नहीं, क्योंकि गधे हमेशा कोशिश करेंगे आपको खींचने की अपने लेवल पर। आप यहां पर है, गधा यहां पर है, वो कोशिश करेगा आपको अपने लेवल पे लेके आने की, आपका समय खराब करने की, और उसके बाद सब हंसेंगे क्योंकि एक टाइगर ने गधे के साथ अपना समय खराब किया और आप गधों से जीत नहीं पाओगे, जीत नहीं पाओगे। सो फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूं यह कहानी आपको अच्छी लगी होगी। अगर यह कहानी अच्छी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना।
मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर जरूर करना। हो सकता है आपकी शेयरिंग की वजह से कई टाइगर गधों के साथ टाइम बिताने से बच जाए। राइट फ्रेंड्स, अगला वीडियो लेके आ रहा हूं। Thank you very much, take care, bye bye.